अस्सलामु आलेकुम गाईज, वेलकम बैक टू माई चैनल कोकिंग इत्मौम, तो क्या हल चाले आप सबी के, तो आपका भाई आज फिर से हाजिर एक ने रेसीपी के साथ, जो है बैगन का भरता और जवार की रोटी की, हाँ आज आपके भाई ने एक देसी रेसीपी लाया ह मैं तो यह मानता हूं कि यार फोरें रेसीपी जो है पास्ता, पीजा वगेर वो सब अपनी जगा है, बट अपना देसी खाना जो है वो सबसे बैस्ट है, और यह जो रेसीपी है जावार की रोटी यह तो बहुत जादा फाइदे मन होती है, ताकत के लिए होती है, तो यह आप ट्राइ कीजिए बनाईए, तो चलिए फिर देखते हैं हमें इस रेसीपी के लिए किन किन इंगरेंस की जरुवत है, अब यहां पर जो हमने एक बड़ा बैगन ले लिया है, यह जो बैगन होते है, यह स्पेशली भरती के लिए होते है, हमने चार बैगन लिया है, इस बैगन में लगा लेगे, आप लगबग समझे, पंदरा तक की 10-15 लशन हमें एक बैगन में लगाना है, इस तरीके से जो हम हमारे बैगन को सेख लेंगे, हाई फ्लेम पे गैस को चालो करके हम बैगन को ऐसा रख देगे, और आगे पीछे जब करना होता हम उसे चिम्टे का इस्तिमाल करके हम उसे अच्छे से से ख लेंगे, जब तक पुरा बैगन इस तरीके से काला हो जाए, तब तक की हमें सेख लेंगे, उसके बाद हम आलू भी सेख लेंगे, आलू सेख ने के लिए कुछ निकरना, नॉर्मली बस आलू को रख दीजे, आप हाई फ्लेम पे औ दीजे, और चारो बैगन का हम अच्छे से इस तरीके से छिलका निकाल लेंगे और लस्सन को साइड में निकाल के रख देगे, और आलू को चिलने के लिए हम छूळी का इस्तेमाल करेंगे, उसका जो जलावा हिससा होगा, हम उसे अच्छे से काट के निकाल देंगे, चिल को पीस लेंगे और उसके हम प्यूरी बना लेंगे अब हम इसी तरीके से जो है बैगन को भी पीस लेंगे बैगन को चारो बैगन को काट के हम मिक्सर के जार में दाल लेंगे और उसको हम पीस लेंगे और आलू को भी जो है हम काट केस में दाल लेंगे और आलू को भी हम पीस लेंगे आलू को एक दम भी नी पीस लेंगे होग हलका सा पीसना है हमेज में अब हम जो है नॉन स्टिक फ्राइपेल ने लेगे उसमें हमने इस चम्मच से चार चम्मच हमने ओयल ले लिए खुकिंग ऑल फिर हम इसके अंधर जो है वन टी स्पून जीरा दाल लेगे और चार कब हम प्यास दाल लेगे बारिक-बारिक चॉप करी पूरी लाल हुजाए तब तक कि हमें इसे फ्राय करने अब हम इसमें दो चम्मच अद्रक का पिस्ट और दो चम्मच लशन का पेस्ट डाल लेंगे और हरी मिर्ची का पेस्ट जो हमने 2 टेबल स्पून लिया है अगर आप तीका कम काते हो तो आप तीका कम कर लिजे मिर्ची 1 टेबल स्पून यूज़ कर लिजे आप अब हम इसमें 1 टीस्पून हल्दी का पॉर्डर दाल लेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से उसके बाद जो हमने सारी चीजों को पिसके रखा था वो सब इसमें दालके हम इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से और वन टीस्पून जीरा पॉड़र दाल लेंगे और इन सब को जो हम अच्छे से फिर मिक्स कर लेंगे अब जो हमारा भरता अल्मोस्त तयार हो चुक है तो अब हम जो इसे ढख के पाच मिर्ट के लिए पका लेंगे तो अब हम जो है जबार की रोटी बनाने के लिए इसका आटा गुन लेंगे हमने आदा किलो जवार का आटा लिया है और उसके उपर अभी हमने जो है स्वाद नुसा नमक डालकर हम इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसे गुनने के लिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी एट करते जाएगे एक साथ पूरा मत डाल देना मुनना कभी कवार पानी जाद होनी कि वोज़े से हमारा आठा पतला हो जाता है तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालेगे और इसे मिक्स करते जाएगे हम अब हमारा आटे में हमने पानी डाल के उससे अच्छे से गुंद मिक्स कर लिया है तो अब हम उसमें आटा आटा के थोड़ा सा आटा लेगे बरतन में और उसे हम अच्छे से पानी दाल दल थोड़ा थोड़ा पानी दाल दल के अच्छे से मसलेंगे उसे जो है हमें एकदम चिकना ओए तक कि पूरा याठा मिक्स हो जाए उत्तेह़त तक कि हमें इसे मसल नहां इसा हतेली से आपको याद होगा हमारी घुलाब जामन की रिसिपी में जैसे में ने मावे को मसल अफये बिंगना मैं से जब तक चिक नान हो जा हमारा अख़्े से मिक्स में तब तक कि JK म समसल का यह कि अब छो में रोटी बना निकले रोटी बना निकले अमने लोही ल है उसकी और उसे हमने प्लेटफॉर्म पे बनाए पटला और बेलन यूजनी के है प्लेटफॉर्म पे हम इसे जवार का आटा दालके उसे हाथ से जो हमी मसले आ रहे और गोल-गोल खुमा जा रहे तो रोटी बहुत अच्छे से बनी आप पटला बेलन से भी बना सकते बड़ इ हमने इसे तबे पे से का तो दोस्तों हमारा पैगिन का फरताओ जवार की रोटी बनके तयार हो चुकी और ये किन वाझे बाइन ये बहुत डेलिशेस रेसेपी आपके कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको हमारी रेसीपी कैसी लगी तो गाइस रेसीपी पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को प्लीज सस्क्राइब कीजिए और अपने फ्रेंज और फैमली के साथ भी ये डिलिशिस सी देसी रेसीपी शेयर कीजिए तो मिलता एक लिए रेसीपी व्लॉग में तब तक लिए लाहाफीज